साथियों, ये वीडियो आप सबों के डिमांड के ऊपर बन रही है। कई लोग कमेंट में ये पूछ रहे थे कि सर BC और AD में क्या अंतर है, या फिर ईसा पूर्व और ईस्वी में क्या अंतर है। कई लोग ये भी पूछ रहे थे कि सर Gregorian Calendar किसे कहते हैं, या फिर English calender किसे कहते हैं, sak Samvat क्या है, विक्रम संवत क्या है, hijri Samvat क्या है, आदि आदि। तो ये सारे सवालों का हम एक कलेक्शन लेकर आए हैं और इस वीडियो में आपको ये सारे सवालों का क्या मिलेगा, जवाब मिलेगा, वो भी एकदम बारीकी के साथ। और ये जितने भी सवाल हैं एकदम कॉमन कॉमन सवाल हैं, हर कोई को जानना चाहिए। अगर नहीं जानते हैं मेरे भाई तो इस वीडियो को आप एक बार अंत तक देख लीजिए, सारा चीज आपको समझ में आ जाएगा, वो भी एकदम बारीकी के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं, ज्यादा टाइम पास नहीं करते हैं। लेकिन हाँ, आज का जो तारीख है उसको पहले लिखते हैं। अगर हम पूछे आपसे कि भाई आज का तारीख क्या है, एक्चुअल में जो वीडियो शूट हो रही है जिस दिन, उस दिन हो रहा है 14 जुलाई 2022। हो सकता है कि आप बाद में वीडियो देख रहे होंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो आज का तारीख है 14 जुलाई 2022। भाई ये जो हम लोग तारीख बोलें, किसी न किसी कैलेंडर को जरूर फॉलो करते होंगे और उसी कैलेंडर के आधार पर हम ये तारीख बोले हैं। तो सबसे पहले हम इसी कैलेंडर के विषय में समझ लेंगे बारीकी के साथ कि भाई ये जो हम लोग ये तारीख बोलें किसके आधार पर बोलें और इसकी शुरुआत कब हुई थी। उसके बाद जो विक्रम संवत है, sak Samvat है, hijri Samvat है, फिर वो एकदम आसानी से समझ में आ जाएगा। पहले हम इस चीज को समझ लेते हैं क्योंकि पूरी दुनिया लगभग इसी कैलेंडर को फॉलो कर रही है, है कि नहीं। आपको पता ही होगा कि भाई जो अंग्रेज थे उनका शासन ही ऐसा था कि कभी भी अंधेरा नहीं होता था। मतलब इतना देशों में उनका कब्जा था कि कभी अंधेरा नहीं होता था। आज यहाँ पर किरण है तो कल वहां पर उस देश में है, इधर अंधेरा हुआ तो उधर उजाला हो गया, वहां पर अंधेरा हुआ तो इधर उजाला हो गया, इस तरह करके कभी अंधेरा नहीं होता था ब्रिटिश काल में भाई, समझ लीजिए। तो भाई उनका प्रभाव तो होना एकदम लाजमी है। चलिए कैसे लाजमी है यहाँ पर थोड़ा समझिए। देखिए यहाँ पर ये जो चित्र आप देख रहे हैं, एक्चुअली ये ईसा मसीह का चित्र है, ठीक है, ईसा मसीह, जीसस क्राइस्ट जिसको कहते हैं, क्लियर। और यहां पर ये जो लाइन देख रहे हैं ना, इसको हम टाइम लाइन बोल दिए हैं। क्या बोल दिए हैं? टाइम लाइन, मतलब कि धीरे धीरे जो है समय समझिए कि इधर बढ़ रहा है, इधर क्या हो रहा है, इंक्रीज कर रहा है। तो एक्चुअली ये जिस समय ईसा मसीह का जन्म हुआ था उसी समय से माना गया कि भाई समय की भी शुरुआत हुई है, ठीक है। एक्चुअल सृष्टि की शुरुआत इसी समय से हुआ है, ऐसा कहना है ईसाई धर्म वालों को, अनुयायियों को या फिर प्रवर्तक को, क्लियर। चलिए अब यहां पर देखिए, ये जिस दिन जन्म लिए थे उसी दिन को मान लिया कि भाई ये फर्स्ट दिन है। क्या है? फर्स्ट दिन। और फर्स्ट दिन को अगर हमको इस डेट के अनुसार दिखाना हो तो इस तरह से दर्शाएंगे। किस तरह से? Zero one zero one zero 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 one, मतलब कि एक तारीख, एकवां महीना यानी कि जनवरी और एकवां साल, यानी पहला साल का पहला महीना और पहला दिन, मतलब शुरुआती पॉइंट जो है यहीं से है। और यहां से चलते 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 देखिए आज हम लोग कहां पहुंच गए हैं, 14 जुलाई 2022। 2022 यानी 2022 साल हो गए। किनका जन्म हुए? ईसा मसीह का। ईसा मसीह का जब जन्म हुआ था वहां से लेकर के अभी 2022 साल हो चुके हैं। क्लियर? अब यहां पर समस्या उत्पन्न हो गई। अगर ईसाई धर्म वाले ये कह दे कि भाई यहीं से समय का शुरुआत हुआ है, तो ये बात हकीकत तो नहीं है। हम लोग इतिहास में भाई वैदिक काल, प्राचीन इतिहास पढ़ते हैं, हड़प्पा सभ्यता, सिंधु सभ्यता, मतलब इसके पहले भी जीवन था, मानव जीवन था। तो हम ये कतई नहीं कर सकते कि भाई समय की शुरुआत यहीं से हुई। तो इसी को टाइम, टाइम फ्रेम मान करके क्या किया गया, इधर वाला समय को बोला गया एडी। क्या बोला गया? एडी। इधर जो समय गया यानी ईसा मसीह के जन्म का जो जन्म के बाद वाला समय है उसको क्या बोला गया है? एडी। एडी जिसका इंग्लिश मतलब होता है एनो डोमिनी, एनो डोमिनी जिसका हिंदी में मतलब होता है अगर कहें तो ईसा मसीह के या फिर ईसा का वर्ष आप कह सकते हैं, ईसा मसीह का वर्ष, साल, मतलब जन्म इनका हुआ। तो भाई ये जो इधर आप टाइम जितना दूर हम लोग जाएंगे समझिए ईसा मसीह का वर्ष है। क्लियर? और इधर जो पीछे वाला समय था, पीछे समय, पीछे वाला समय को मान लिया गया बीसी। क्या मान लिया? बीसी, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, बिफोर, बिफोर क्राइस्ट, है कि नहीं। अब यहां पर चीजें जो है एकदम साफ हो गई थी कि भाई ईसा मसीह का जन्म हुआ, उसके पहले भी सृष्टि का रचना हुआ था पहले, है कि नहीं, और इसके बाद तो है ही भाई, है कि नहीं। तो इसके बाद वाला समय को मान लिया गया एडी और इसके पहले वाला समय को मान लिया गया बीसी। और इसी बीसी को हम लोग बोलते हैं ईसा पूर्व। क्या कहते हैं? ईसा पूर्व, यानी इस ईसा मसीह के जन्म के पहले। और इस एडी को कहते हैं ईस्वी। क्या कहते हैं? ईस्वी या ईस्वी सन कहिए, है कि नहीं, इसके बाद वाला समय को। अब यहां पर समस्या है, जो ईसा, ईसाई धर्म के जो घोर विरोधक थे उनका कहना था कि भाई एडी का मतलब होता है ईसा मसीह का वर्ष यानी कि समय, तो क्या ये ईसा मसीह का समय है? अगर दूसरा धर्म मानने वाले रहेंगे तो ऐसा तो वो मानेंगे नहीं। इसीलिए उन लोगों ने क्या किया, इसको बोल दिया सीई। क्या बोल दिया? सीई। चलिए किधर लिख दे इसको, चलिए नीचे लिख देते हैं येलो कलर में, इसको बोल दिया सीई। अब सीई का मतलब हुआ क्राइस्ट एरा। क्या हुआ? Christ era. और इसके पहले वाला को बोला गया बीसीई। बीसीई यानी बिफोर, बिफोर क्राइस्ट एरा, यानी कि जो नहीं मानते थे ईसाई धर्म वो AD के जगह पर सी लिखते थे, इसलिए क्योंकि एनो डोमिनी का मतलब होता था, या एक लैटिन शब्द है जिसका मतलब होता है हमारे ईश्वर का वर्ष, यानी कि हमारा ईश्वर का ये साल है भाई जिसमें सब जी रहा है। तो वैसा उन लोग नहीं माने और उस जगह पर उन लोगों ने सी बोल दिया, मतलब केरस, मतलब क्राइस्ट एरा, मतलब कि समझिए कि ईसा मसीह का समय ऐसा बोला गया, ऐसा नहीं कि हमारे ईश्वर का समय, ये नहीं बोला गया, ठीक है। और इसके पहले वाला BC यानी कि बिफोर क्राइस्ट एरा, क्लियर। देखिए यहीं पर, यहीं पर मूल पॉइंट है और इसी मूल पॉइंट से क्या हुआ, ग्रेगोरियन कैलेंडर का निर्माण हुआ। किसका निर्माण हुआ? ग्रेगोरियन कैलेंडर का। समझिए इसी पॉइंट से स्टार्ट हुआ क्या चीज, ग्रेगोरियन, Gregorian Calendar, जिसका हम लोग उपयोग बेसिकली करते हैं, जिसको हम लोग English calendar भी कह सकते हैं, बस इसी का प्रयोग कर रहे हैं भाई, ठीक है। चलिए अब यहां पर थोड़ा सा हम चिन्हित करना चाहेंगे, जैसे कि यहां से यहां तक समझिए कि 100 साल हुआ है, कितना 100 साल, फिर यहां से यहां गए तो हुआ 200, फिर यहां से यहां गए तो हुआ 300, ठीक है, फिर यहां से यहां गए 400 हुआ, यहां से यहां गए 500 हुआ, यहां से यहां गए 600 हुआ, फिर यहाँ से यहाँ गए 700 हुआ, ठीक है। इधर थोड़ा बड़ा लग रहा है, इधर छोटा, चलिए मतलब जगह थोड़ा कम पड़ी इसीलिए हम लिख दिए। फिर यहाँ समझिए कि 100 है, इधर 200 है, इधर यहाँ पर 300 है, यहाँ 400 है, यहाँ 500 है, यहाँ 600 है, इस तरह करके समझिए इधर है, मतलब इधर भी समय है, इधर भी समय है। ईसा मसीह का जिस समय जन्म हुआ था भाई, इधर यानी कि AD यानी कि ईस्वी, और इधर क्या है, ईसा पूर्व है। जैसे हम लोग कहा करते हैं, जैसे कि मान के चलिए अगर भगवान बुद्ध की बात किया जाए तो उनका जन्म हुआ था 563 ईसा पूर्व। क्या हुआ था? 563 ईसा पूर्व। ईसा पूर्व कहने का मतलब जो ईसा मसीह का जन्म हुआ था उसके पहले, कितना साल पहले? 563 साल पहले। तो इसके पीछे आप 563 साल चले जाइए, 500 इधर आया, 563 अगर इधर आएंगे, 500 के बाद यहाँ 600 है, लगभग मान के चलिए यहाँ इस जगह पर, इस जगह पर, तो यहीं पर क्या हुआ था, गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। किसका? गौतम बुद्ध का। कब हुआ था? 563 ईसा पूर्व में। क्लियर। साथ में अगर बात किया जाए महावीर स्वामी का, महावीर स्वामी का तो हुआ था 540 लगभग यहां पर, ऑलमोस्ट इस जगह पर हुआ था। किसका? महावीर स्वामी, महावीर स्वामी। एकदम देखिए इस चीज को हम समझाने के लिए, ठीक है, ईसवी ईसा पूर्व में जो कंफ्यूजन होता है उस चीज को समझाने के लिए हम ये चीज लिख रहे हैं, ठीक है। महावीर स्वामी, स्वामी 540 ईसा पूर्व। देखिए यहां पर आप कंफ्यूज हो जाएंगे। अच्छा, आपसे सवाल हम पूछते हैं कि गौतम बुद्ध बड़ा हुए कि महावीर स्वामी बड़ा हुए, उम्र के अनुसार, ठीक है, उनके जीवन से आप कंपैरिजन मत कीजिएगा, मतलब उम्र में बोल रहे हैं कि गौतम बुद्ध पहले पैदा हुए या फिर महावीर स्वामी, बताइए। कई लोग कहेंगे कि गौतम बुद्ध, क्योंकि यहाँ पर पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व है, तो कई लोग कहेंगे महावीर स्वामी, ये भी कह सकते हैं। देखिए भाई, यहां पर अगर बड़ा का बात किया जाए तो फिर भी कंफ्यूजन रहता है, पांच सौ तिरसठ कितना बड़ा है, लेकिन कंफ्यूजन रहता है कि भाई पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व, इधर हम लोग माइनस में जा रहे हैं, ये छोटा ना होगा, ऐसा हम लोग सोचते हैं कि नहीं, लेकिन ऐसा एक्चुअल में होता नहीं है। देखिए ये पांच सौ तिरसठ साल पहले जन्मे थे गौतम बुद्ध, जबकि ये पांच सौ चालीस साल पहले जन्मे थे। मतलब कुल मिलाकर के यहाँ पर गौतम बुद्ध क्या हुए, बड़े हुए, और इससे छोटे कौन हुए, महावीर स्वामी हुए। उम्र के अनुसार बात कर रहे हैं भाई, ठीक है, क्लियर बात में आ रही है। तो इस तरह से आपको चीजों को समझना है, कंफ्यूज नहीं होना है, कंफ्यूज नहीं होना है, क्लियर। चलिए, तो ये सारी चीज है। इधर ईसा पूर्व लिखेंगे, अगर चार सौ ईसा पूर्व का बात करेंगे तो डायरेक्ट हम लोग इधर आ जाते हैं, मतलब ईसा मसीह के जन्म के इधर चार सौ, देखिए ईसा पूर्व यहाँ पर, ठीक है। अगर तीन सौ ईसा पूर्व का बात करेंगे तो इधर, तीन सौ पचास बोलेंगे तो इधर, है कि नहीं, मतलब इधर लेफ्ट साइड में। और ईस्वी सन बोलेंगे तो इधर, जैसे सात सौ ईस्वी, सात सौ ईस्वी में ये घटना हुई थी, सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति हुई थी, ठीक है, चौदह जुलाई आज ही हुआ था फ्रांसीसी क्रांति, चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी को, क्लियर। तो यहाँ पर हम लोग ईस्वी लगाते हैं, ईसा पूर्व नहीं लगाते हैं, क्लियर, ठीक है। या फिर अगर हम लोग AD भी लिखा रहता है कहीं कहीं पर जो है AD, क्या लिखा रहेगा, AD, सत्रह सौ नवासी AD, क्लियर, एनो डोमिनी, या फिर सी लिखा रहेगा। या फिर अगर पहले का बात किया जा रहा है रहेगा तो फिर BC या तो फिर ईसा पूर्व लिखा रहेगा। यहाँ पाँच सौ चालीस जो है ईसा पूर्व की जगह पर आप BC भी लिख सकते हैं, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व की जगह पर आप BC लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि BC और ईसा पूर्व का मतलब सेम, AD और ईस्वी का मतलब सेम। चलिए यहाँ तक आपको समझ में आ गया Gregorian Calendar जो है उसके विषय में आप समझ गए होंगे। आज जो हम लोग कैलेंडर देख रहे हैं वो क्या है, Gregorian Calendar है, और इसका निर्माण बेसिकली हुआ है पृथ्वी के, पृथ्वी और सूर्य के, पृथ्वी के घूर्णन और सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का परिक्रमण के द्वारा। क्लियर, किसका निर्माण हुआ है, Gregorian Calendar का, ये तो आपको पता है। और इसमें एक साल कितने के होते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन के होते हैं और छह घंटा, तीन सौ पैंसठ दिन छह घंटा के आसपास, छह घंटा भी नहीं होता है, पांच घंटा पैंतालीस मिनट इस तरह करके कुछ है, मतलब छह घंटा मोटा मोटी उसको मान लीजिए, मतलब तीन सौ पैंसठ दिन छह घंटा। और उसमें चार साल के बाद क्या आता है, एक लीप वर्ष आता है जिसमें तीन सौ छियासठ दिन हो जाते हैं, क्योंकि छह घंटा छह घंटा छह घंटा छह घंटा, मतलब चार छह घंटा मिलाएंगे तो चौबीस घंटा हो जाएगा, एक दिन बढ़ जाएगा, बस वही होता है लीप वर्ष। तो ये हुआ Gregorian Calendar का बात, English calender का बात, क्लियर, जो हम लोग अभी प्रयोग कर रहे हैं बेसिकली। चलिए अब जो हमारे देश की संस्कृति से जुड़ा हुआ कैलेंडर है विक्रम संवत, उसके विषय में जानते हैं। विक्रम संवत ये सब मिटा देते हैं, ठीक है, ये सब क्या करते हैं, मिटा देते हैं ताकि आपको समझ में आवे चीज एकदम बारीकी से।
देखिए एक्चुअल में विक्रम संवत का शुरुआत जिस समय ईसा मसीह का जन्म हुआ था, इस टाइम फ्रेम में एक तारीख एकवा महीना एक को, ठीक है, इसको यहाँ पर ऐसे करके मिटा देते हैं, क्लियर। अब इसके लगभग संतावन साल पहले, संतावन साल पहले लगभग इधर होगा, ऑलमोस्ट यहां पर होगा, है कि नहीं, मतलब यहां से यहां सौ साल आ जा रहे हैं, ठीक है, मतलब संतावन साल यहां होगा। तो यहीं से क्या हुआ, विक्रम संवत, विक्रम संवत का साल माना गया, ठीक है, विक्रम संवत मतलब यहां से स्टार्ट होता है समय, ऐसा कहा गया। क्योंकि विक्रमादित्य चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य बहुत बड़े राजा थे, सम्राट थे। उन्होंने जितने भी गरीब लोग थे, निर्धन लोग थे, सभी को कर्ज माफ कर दिया और उस समय से विक्रम संवत की शुरुआत हुई। और ये बहुत ही प्राचीनतम संवत है, कैलेंडर है एक तरह से, पंचांग कह सकते हैं, ठीक है, कैलेंडर का हिंदी पंचांग होता है, ठीक है। तो यहीं से समय का शुरुआत हुआ, यानी संतावन साल पहले, यानी कि संतावन हम बीसी लिख सकते हैं, संतावन बीसी यानी बिफोर क्राइस्ट, यानी संतावन साल पहले से ही ये कैलेंडर चला आ रहा है। कौन? विक्रम संवत। क्लियर। सबका अपना अपना मतलब था पहले, है कि नहीं, बड़े बड़े जो राजा थे, सम्राट थे, वो अपने अनुसार समय को चलाना चाहते थे। भाई समय का कैलकुलेशन होना जरूरी है। आज अगर हम लोग हिस्ट्री पढ़ते हैं तो भाई समय के आधार पर ही पता करते हैं। और एक चीज आप ध्यान में रखिएगा, जो हमारा संविधान है, जो डेट मेंशन की हुई है, वो विक्रम संवत के द्वारा ही मेंशन की हुई है। अब यहां पर समस्या यह आता है कि सर Gregorian कैलेंडर के आधार पर आज का तारीख है 22 जुलाई 2022, कौन सा साल चल रहा है? 2022। तो अभी विक्रम संवत में कौन सा साल चल रहा है, इसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? देखिए विक्रम संवत भाई यहां से संतावन साल पहले का बात है, यानी संतावन साल पहले से चला आ रहा है। तो यहां पर 2022 साल हो गया है ईसा मसीह का जन्म हुए, तो 2022 साल साथ में संतावन साल इधर वाला भी ऐड होगा इसी में, तो संतावन साल इसी में ऐड कर देंगे तो सात दो नौ हो जाएगा, पांच और दो सात हो जाएगा और जीरो और दो, यानी दो हजार उनासी भी चल रहा है। विक्रम संवत के अनुसार अगर हम चलेंगे तो अभी कितना चल रहा है? दो हजार उनासी, जिसे हम लोग 2 अप्रैल को इसी वर्ष जो है 2022 में 2 अप्रैल को सेलिब्रेट किए थे नौ वर्ष के रूप में। किस कैलेंडर के अनुसार? विक्रमादित्य के कैलेंडर के अनुसार। कोई दिक्कत, कोई समस्या अगर निकालने के लिए कोई कहे तो फिर निकाल लीजिएगा भाई कौन सा भी संवत चल रहा है, तो दो हज़ार उनासी चल रहा है। मतलब जितना भी साल रहेगा उसमें आप क्या कीजिएगा, संतावन जोड़ दीजिएगा, क्योंकि संतावन साल पहले ये शुरुआत हुआ था। क्लियर? कोई समस्या, कोई दिक्कत एकदम नहीं होना चाहिए। चलिए एक संवत और है, एक कैलेंडर और है जो ईसा मसीह के जन्म के बाद आया, ठीक है, अठहत्तर साल बाद। तो यहां पर वो पॉइंट लगभग यहां पर होगा, यहां पर होगा, है कि नहीं। इसी को कहा गया sak Samvat. क्या कहा गया? sak Samvat.
एक राजा थे कनिष्क, उन्हीं के आधार पर यह sak Samvat चलाया जा रहा है। और ये जो है यह एक राष्ट्रीय कैलेंडर है हमारे देश का। क्या है? भारत देश का, भारत देश का राष्ट्रीय कैलेंडर है। देखिए एक चीज हम बता देते हैं, पहले जो राजा महाराजा होते थे वो सोचते थे कि भाई अपने अनुसार समय चले, ठीक है। तो देखिए किस तरह से बहुत सारे संवत आएंगे, बहुत सारे संवत है जितना हम बता भी नहीं सकते हैं। हर देश का अपना अपना होता है, अपना अपना मान्यता होता है कि भाई यहाँ से समय का शुरुआत हुआ, यहाँ से सृष्टि की रचना शुरू हुई, ऐसे ऐसे बात रहते हैं। ये चीज़ आपको समझना है। तो कनिष्क जो राजा थे, यहाँ पर देखिए अठहत्तर, तो ये कब शुरू हुआ था? अठहत्तर एडी को। चलिए लिख देते हैं यहाँ पर अठहत्तर एडी। मतलब अगर बोला जाए कि भाई sak Samvat के अनुसार अभी कौन सा साल चल रहा है, एक्चुअल में अभी अगर हम Gregorian Calendar के अनुसार देखें 2022 चल रहा है। अब भाई Gregorian Calendar के ये समझिए कि बाद में आया है, कितना? अठहत्तर साल बाद। मतलब कि यहां से लेकर के यहां तक जो भी समय होगा अभी के समय तक, ठीक है, उसमें से इस चीज को अठहत्तर को माइनस करना पड़ेगा, क्योंकि भाई ये चीज तो बाद में आया है, ईसा मसीह के जन्म के बाद आया है, है नहीं? तो क्या करेंगे? माइनस करेंगे। चलिए घटाइए, बारह में से आठ जाएगा तो बचेगा चार, फिर यहाँ ग्यारह में से सात जाएगा तो बचेगा चार, है कि नहीं? उसके बाद में यहाँ पर कितना बचेगा? नौ, ठीक है, और यहाँ पर एक, यानी अभी चल रहा है उन्नीस सौ चौवालीस। मतलब अगर देखा जाए sak Samvat के अनुसार तो अभी कितना चल रहा है? उन्नीस सौ चौवालीस ही चल रहा है भाई, समझिए। और विक्रम संवत के अनुसार अभी कितना चल रहा है? दो हजार उनासी। तो ये सब चीजें आप समझ रहे होंगे जहां तक मुझे ख्याल है। उसके बाद आया एक hijri Samvat, जिसको मुस्लिम लोग प्रायः माना करते हैं। जिस समय जो मोहम्मद थे, जो मतलब कि मुस्लिम धर्म का जो प्रवर्तक थे, थे मतलब संस्थापक थे, उन्होंने जब क्या बोलते हैं मक्का से मदीना जाने के लिए शुरू किए, तो उसी समय ये समय रखा गया जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? hijri Samvat. क्या बोलते हैं? hijri Samvat. और इसकी शुरुआत हुई वही 622 में। सॉरी क्या हो गया, अरे यार अचानक सब खत्म कहानी। अच्छा यहाँ से हुआ ना। चलिए 622 में, तो यहाँ पर देखिए 600 ईस्वी है और इधर होगा 622 लगभग यहाँ पर, है कि नहीं? तो यहाँ पर क्या चीज का शुरुआत हुआ? hijri Samvat का। चलिए इस चीज को हम लिख देते हैं यहाँ पर hijri Samvat. और hijri Samvat का शुरुआत कब हुआ भाई? 622 एडी को। मतलब कि 622 साल बाद, ईसा मसीह के 622 साल बाद जो है hijri Samvat चला। और जो मुस्लिम में कार्य व्यवहार होते हैं वो बेसिकली hijri Samvat के द्वारा ही संपन्न किए जाते हैं। मतलब जो ज़्यादा मतलब कट्टर समर्थक हैं, कट्टर मतलब कि समझिए एक तरह से अपने धर्म को मानने वाले हैं, वो भाई hijri Samvat के अनुसार ही चलेंगे, ऐसा कहा जाता है। क्योंकि भाई मुस्लिम धर्म का जो स्थापना हुआ या फिर अपने मतलब इस कंडीशन में आया, इसकी शुरुआत 600 ईस्वी के बाद ही हुआ है, है कि नहीं? इसके पहले ये सारा चीज़ आ चुका था। तो ये सारे चीज़ जो है आपको समझना चाहिए और समझ गए होंगे कि hijri Samvat क्या है। भाई यहाँ से शुरुआत हुआ था, जो मोहम्मद पैगंबर थे, जब क्या बोलते हैं, याद नहीं पड़ता है भाई, मक्का से मदीना जा रहे थे, उसी समय ये शुरुआत हुआ था, 622 से शुरुआत हुआ था। तो hijri Samvat अगर निकालना हो कि भाई hijri Samvat के अनुसार अभी कितना चल रहा है, तो वही 2022 में आपको क्या करना पड़ेगा, वही 622 को घटाना पड़ेगा, 622 को घटाना पड़ेगा, जीरो में जीरो, फिर यहाँ जीरो बच गया, दस में छः गया तो बचा चार, ठीक है, यहाँ एक, यानी चौदह सौ ईस्वी भी चल रहा है, समझिए चौदह सौ ईस्वी, ठीक है। यहाँ पर उन्नीस सौ चवालीस चल रहा है किसके ऊपर, sak Samvat, और विक्रम संवत के अनुसार दो हज़ार उनासी चल रहा है। क्लियर। और Gregorian Calendar जो भी हम लोग उपयोग कर रहे हैं भाई अभी 2022 चल रहा है, सिंपल सी फंडा है। चलिए दोस्तों, तो हम यहीं पर जो है आपको सारा चीज़ लगभग में समझा दिए। आपको AD समझ में आ ही गया, एनो डोमिनी यानी ईसा मसीह के जन्म का बाद का समय, बिफोर क्राइस्ट BC के विषय में बता दिए। जो लोग नहीं मानते वो सी यानी Christ era, before Christ era, वो भी बता दिए आपको हम, है कि नहीं। फिर Gregorian Calendar क्या है भाई, वही Calendar जो हम लोग उपयोग करते हैं। विक्रम संवत के विषय में समझा दिए हैं कि भाई संतावन ईसा पूर्व यानी संतावन BC जो है पीछे हुआ था। sak Samvat का निर्माण जो अठहत्तर AD में हुआ यानी कि बाद में हुआ था। फिर जो है यहाँ पर hijri Samvat वो 622 AD में हुआ। तो ये सारा चीज़ लगभग में आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया भाई तो वीडियो को एक बार और देख लीजिए, समझ में सब आ जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। तो चलिए, अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए, थोड़ा साइड हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि कई लोग जो है कमेंट करते रहते हैं कि सर आप साइड नहीं होते, स्क्रीनशॉट नहीं ले पाते, ले लीजिए भाई। चलिए, तो आज के लिए इतने ही दोस्तों, अब मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।